आज का हमारा टॉपिक है centrifugal clutch centrifugal clutch कैसे काम करता है इसके applications and सारे important formulas and relation आज हम सीखेंगे centrifugal clutch एक प्रकार का clutch है जो यूज्ज किया जाता है मशिन टूल में या फिर किसी moped में या go cart में centrifugal clutch दो basic principle पे काम करता है, वो होता है centrifugal force का principle and friction force का principle centrifugal clutch को समझें उसके पहले आपको clutch क्या होता है एक बार मैं याद करा देता हूँ clutch एक ऐसा mechanical device है या फिर component है जो की input देने वाली machine जैसे की कोई motor हो सकती है या फिर IC engine हो सकती है वो जो अपना rotation है वो किसी application को देना चाहती है तो वो application को directly speed देना आसान नहीं होता अगर वो application continuously अपना speed बदल रहा है तो ऐसे case में बीच में clutch यूज़ किया जाता है clutch बहुत ही आसानी से बीच में लग जाता है और input मतलब की motor या फिर engine का speed लेकर gearbox को और फिर आगे के application को देने में मदद करता है क्लच को यूज़ करके आप बहुत ही आसानी से gearbox में gear change कर सकते हैं और साती साथ एक smooth motion transmit कर सकते हैं तो चलिए समझते हैं centrifugal clutch दिखता कैसा है आपके सामने जो मैंने डाइगराम बनाया है यह डाइगराम दो व्यूज़ है centrifugal clutch के पहला आप कह सकते हैं front view है और दूसरा उसका side view है centrifugal clutch दो basic principle पर काम करते हैं जैसे कि मैंने आपसे कहा इनका working समझने से पहले आपको दो principle पता होने चाहिए सबसे पहला centrifugal force क्या होता है centrifugal force हर वो body experience करती है जिसका कोई mass हो और वो rotate हो रहा है और वो जो force experience करती है उसकी जो magnitude होती है centrifugal force की उसे अगर हम FC कहें तो वो होती है MR omega square जिसमें FC मतलब centrifugal force जो वो body experience करती है M उस body का mass होता है R होता है उस body के CG का distance from the center of rotation and omega होता है उसका angular speed in radian per second यह होता है centrifugal force and दूसरा principle हमने कहा friction force friction force आपको पता होना चाहिए उसे हम denote करेंगे by FR friction force होता है coefficient of friction into normal reaction जिसे हम कहते हैं mu rn दोनों force अब जहां से देख लें एक है centrifugal force और एक है friction force friction force एक resistance होता है जो हर body experience करता है अगर वो किसी surface के साथ contact बना रहा है और वो surface उसको friction दे रहा है तो friction resistance कभी भी body के motion के opposite direction में body experience करता है और इसमें जो the term है इसे कहते हैं coefficient of friction reaction mu और यह होता है normal reaction जो दोनों भी contacting surfaces experience करते हैं तो चलिए अभी समझते है centrifugal force कैसा दिखता है centrifugal clutch का यह व्यों अगर आप देखें तो यह वाला shaft होता है driving shaft और यह वाला होता है driven shaft अच्छा driving shaft का मतलब क्या है driving shaft वो shaft होता है जो किसी motor से अपना speed लेता है या फिर engine से speed लेता है बीच में यह clutch है और यहां पर यह है driven shaft इसे कहते है driven shaft driven shaft किसी application का shaft हो सकता है या फिर gearbox का shaft हो सकता है यहां पर एक दो यह दो जो component है एक दो और यह तीसरा component यह driving shaft का हिस्सा है वेराज यह वाला जो component है यह driven का हिस्सा है इनको नाम दोरा समझाता हूँ driving shaft का ये जो हिस्सा है इसको spider कहते है ये वाला जो हिस्सा होता है ये होता है spider और यहाँ पे आप छोटा सा देख सकते है spring ये है spring और ठीक उसी के उपर जो component है उसे कहते है shoe ये होता है एक shoe अच्छा जो shoe होता है shoe के end पे blue color का जो मैं दिखाया है उसे friction lining कहते है side view में अगर आपको सारे component समझे होंगे driving के तो मैं एक बार यहाँ पर भी समझा देता हूँ driving shaft, spider, spring और shoe यहाँ पर ये है driving shaft और ये जो आपको cross की तरह दिखाई ज़रा ये spider है ये वो spring है और ये चार है shoe front view में आपको दो ही shoe नज़र आएंगे तो side view में आपको चार हो shoe नज़र आएंगे ये जो दो shoe है ये यहाँ पर दिखाई दे सकते हैं आपको spider spider इसको spider इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये क्या करता है ये shoe को एक defined direction में move करने के लिए constraint करता है मतलब वो उसको सिर्फ कहता है कि shoe को सिर्फ उपर नीचे मतलब reciprocation करने में help करेगा एक direction देगा और वो avoid करेगा shoe को deflect होने से ऐसे हर जगा पे वो वही करेगा spider में shoe सिर्फ reciprocate कर सकेगा मतलब वो सिर्फ एक particular direction में उसे constraint कर देता है spider spider rider और उसके बाद में यह shoe और यह spring मिलके driving का component बनते है driven का यह वाला हिस्सा होता इसे कहते है drum drum को rim भी कहते है drum को rim भी कहते है जैसे वहाँ पर drum है तो यहाँ पर यह वाला diagram में drum दिख रहा है drum के पीछे रहेगा यह वाला shaft तो अगर आप यहाँ पर देखें यहाँ पर रहेगा driven shaft और यह drum के उस तरफ रहेगा driving shaft and पीछे driven shaft I hope आपको component समझ में आ गये होगे component समझ में आ गया होगा तो चलो देखते हैं यह काम कैसा करता है तो हम इसको समझने के लिए एक कोई तो application ले लेते हैं जो पहला application किसी को imagine हो तो मैं कहूंगा let us say यह कोई तो centrifugal clutch मोपेड में यूज किया जा रहा है मोपेड आप समझते हैं मोपेड जैसे कि आपकी वो गाड़ी जिसमें gear नहीं लगता आपकी normal गाड़ी बोले तो Activa लुना यह सारे जो कमपरेड को मोपेड कहा जाता है जरूर नहीं हर मोपेड में centrifugal clutch ही हो उनमें अलग-अलग तरह के gearbox भी हो सकते हैं जैसे कि CVT होता है फिलाल हम मान के चलेंगे किसी मोपेड में centrifugal clutch है तो यह काम कैसे करेगा वो समझते हैं यह वाला शाफ्ट रहेगा एंजिन को तो एंजिन यहां पे घूमता रहेगा तो एंजिन के घूमने के कारें यह भी हिस्सा घूमेगा साथ ही साथ यह पूरा घूमेगा मतलब आप समझ लें यह शाफ्ट अगर ऐसे clockwise घूम रहा है तो यह चारो शूज भी clockwise घूमते रहेंगे आप समझ गह रहेंगे तो अभी यहां पे हम लेटस से एक एक एक्जामपल लेते हैं कि गाड़ी में यह जो शू है यह अभी इस पोजीशन में है गाड़ी को अलग-अलग condition देते हैं पहले गाड़ी बंध है जब गाड़ी बंध होगी तब यह शू क्या experience है रहेगा वो समझते हैं imagine कर लोग वो शू में यहां पर बना देता हूँ एक ही शू बनाता हूँ जो की यह वाला है यह वो शू हो जाएगा और उसके उपर का यह blue color से दिखा दूँगा मैं friction lining यह हो जाएगा वो शू का friction lining stationary condition मतब गाड़ी अगर रुकी हुई है तो उस समय यह जो shaft होगा यह कोई भी revolution नहीं करता होगा तो ऐसे case में यह single shoe क्या experience करेगा इसके सभी forces कैसे होंगे इसके जो सभी forces होंगे एक मातर force होगा वो होगा spring force जो सको नीचे की तरफ कीचेगा spring force जो से नीचे की तरफ कीचेगा अब एगर मैं इसी को आगे बढ़ाता हूँ example को तो लेटास से अब गाड़ी हम चालू कर देते हैं अच्छा गाड़ी जभी चालू करते हैं तो गाड़ी में अलग-अलग speed होता है आपको गाड़ी के एंजिन का आवा जाता है फिर भी गाड़ी आगे नहीं जाती क्यों ऐसा होता होगा ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उस speed को कहा जाता है idling speed वो speed इतना slow होता है कि वो इनफ नहीं होता इस clutch को driven से engage करने के लिए मैं क्या कहना चाता हूँ फिर से समझना जब गाड़ी आपने चालू कर दी तो मतलब starter देने के बाद में यह घूम रहा है यह जब घूमता होगा तो यह पुरा assembly घूमता होगा तो उस दौरान कौन-कौन से forces यह experience करेगा आप समझें spring force तो पहले यह शू experience करी रहा था लेकिन आप गाड़ी के चलने के कारण मतलब गाड़ी के engine के चलने के कारण अब यह शू rotate कर रहा है और वह शू का एक होगा mass m लेटर से यह जो distance है वो उसका r distance है कौनसा distance? शू के cg से center का distance अगर यह cg का distance r है इसका mass m है और मान लो यह किसी revolution n से घूम रहा है तो इस समय यह experience करता होगा एक centrifugal force centrifugal force क्या होता है? एक outward push जो यह body experience करेगी rotation के कारण अगर यह outward push है तो यह बाहर के तरफ experience करेगी एक centrifugal force अच्छा लेकिन होता क्या है? यह इतना कम होता है क्या कम होता है? स्पीड कम होने के कारण स्पीड कम होना मतब ओमेगा कम होना आपको ओमेगा और स्पीड का relation पता होना चाहिए यह ओमेगा अंगलर स्पीड होता है और अगर हम rpm के बात कर रहे हैं वह था revolution पर minute तो ओमेगा होता है 2 pi n by 60 आप n को revolution पर minute भी कह सकते हैं फ्रिक्वेंसी भी कह सकते हैं तो यह जो revolution इसका होगा यह ऐसे हम लें clockwise अस्यूम करके n revolution बोल दिया input shaft को तो उस revolution से अगर यह घूमता होगा तो उससे में उसका shaft को और इस पूरे assembly को अंगलर स्पीड होगा कोई तो एक ओमेगा उस particular omega पे जो centrifugal force होगा वो बहुत कम होगा क्योंकि वो बहुत कम होगा इसलिए spring force dominate करेगा और बिल्कुल भी इसे हिलने नहीं देगा मतलब यह इतना कम होगा कि अभी भी यही dominate कर रहा है इसे कहते हैं वो speed जिस पे कोई भी motion spring के force के कारण shoe experience नहीं करता अब आप क्या करेंगे आप हलका सा throttle देंगे throttle मतलब आप accelerator थोड़ा सा घुमाएंगे जब आप हलका सा accelerator घुमाएंगे तो एंजिन का speed बढ़ेगा जब एंजिन का speed बढ़ेगा तो यह पूरे assembly का speed बढ़ेगा जब पूरे assembly का speed बढ़ेगा तो उस पूरे assembly के speed बढ़ने के कारण एक particular speed ऐसे आईगे, लेट ऐसे एक particular speed omega 1 होगी वो omega 1 इतनी होगी कि ये उस omega 1 के कारण नया centrifugal force बनेगा let us say वो होगा, FC1 बोलता हो मैं, FC1 is equal to mr omega 1 square ये FC1 इतना होगा कि जितना FC1 होगा उतना ही spring force होगा ये कब हुआ? जब आपने हलका सा throttle दिया, हलका सा जब आप throttle देते हैं तो होता ये है कि ये जो shoe है उतना ही force बाहर experience करता है जितना inward pull होता है, इस status को, इस status को कहते हैं जहां पे spring suspended experience करता है so in this case, the force which is outward is equal to force which is inward तो आप क्या सकते हैं, इतना sufficient centrifugal force होता है कि spring force nullify हो जाता है and ये suspended experience करता है हमने उस पे omega क्या assume किया था? omega 1 उस समय क्या हुआ, से centrifugal force कितना था? m r omega 1 square तो उस case में हम कह सकते हैं, जितना FC है, उतना FS है that is, weightlessness condition you can say उस समय, जितना FC, उतना FS हो जाएगा तो हम कह सकते हैं, ये FC1 equal to FS है अब क्या होगा? आप गाड़ी आगे बढ़ाना ही चाहते हैं, आप क्या करें? आप थोड़ा सा और throttle देंगे जब आप थोड़ा सा और throttle देंगे, तो आपके इस थोड़े से throttle देने के कारण अब ये जो shoe है, अब ये बाहर जाना travel करेगा क्योंकि जब ये FC more than FC1 हो जाएगा तो ये वाला जो बाहर का जो push होगा, वो अंदर के push से जादा होगा तो ये बाहर ट्रावल करना शुरू कर देगा और जब ये बाहर ट्रावल करना शुरू कर देगा तब ये बना लेगा इस drum के साथ contact जब ये drum के साथ contact बना लेगा तो drum उसको देगा एक normal reaction drum देगा उसको एक normal reaction वो drum जो normal reaction, normal reaction मतला reaction which is given by the surface in the direction perpendicular और normal तो ये हो जाएगा normal reaction जो की radius के along होगा वो normal reaction कितना होगा वो normal reaction को अगर मैं Rn कहता हूँ तो वो normal reaction equal to normal reaction equal to कहा जाएगा FC minus Fs normal reaction कौन दे रहा है ये surface दे रहा है तो वो normal reaction की value जो हो जाएगी magnitude equal to FC minus Fs ये normal reaction जब shoe experience करेगा और वो normal reaction प्लस lining का friction जब enough होगा तो friction के कारण shoe drum को पकड़ लेगा और जब shoe drum को पकड़ लेगा तो वो drum shoe के साथ घूमना शुरू कर देगा इस तरह से जब आप throttle देते हैं तो ये घूमता है ये बाहर जाता है ये जब बाहर जाता है तो drum को पकड़ लेता है और जब drum को पकड़ लेता है तो जैसे ये घूमता है वैसे दिरे दिरे ये उसकी speed पकड़ लेता है इस तरह से इसका revolution इस driven shaft को मिल जाता है समझे होंगे किस तरह से ये काम करता है इस तरह से इस normal reaction के कारण एक friction force induce होता है friction force की value हमने सीखी क्या होती है friction force FR is equal to coefficient of friction into normal reaction normal reaction कितना है FC minus FS तो ये हो जाएगा mu into FC minus FS FC क्या होता है MR omega square FS क्या है MR omega 1 square तो FR क्या हो जाएगा mu into MR omega square minus MR omega 1 square इस M और R को common लेके बाहर निकलू तो ये हो जाएगा म्यू ये हो जाएगा म्यू into MR omega square minus omega 1 square समझते हैं ये FR क्या है ये FR एक frictional resistance है जो single shoe experience करता है ये single shoe वो frictional force experience करता है उसकी value होती है म्यू MR omega square minus omega 1 square इसमें म्यू क्या है म्यू है coefficient of friction between the shoe and the drum M क्या है mass of each shoe R क्या है R है एक single shoe का center से distance मतलब single shoe के CG से लेके center of rotation का distance omega क्या है omega वो rpm है जिस पे power transmit हो रहा है omega 1 क्या है omega 1 एक particular rpm है जिस पे spring force and centrifugal force same हो जाता है ऐसे case में ये जितना नीचे का force experience करता है उतना ही upward force experience करता है ये FR याद रपना सिर्फ एक single shoe का है ऐसे ही यहाँ पे 4 shoe है तो ये force को हम convert करेगे into n number of shoes तो अगर हम कहते हैं n, n shoes n shoes मतलब n shoes है तो उसका total FR हो जाएगा n into mu m r omega square minus omega 1 square ये क्या होगा ये होगा frictional resistance resistance experience by all the shoes and all these resistances of all the shoes will help rotate the drum इस तरह से ये drum इस force के कारण rotate होगा rotate होता है तो क्या देते हैं rotation के लिए जो force जिया जाता है उसे angular force मतलब कि torque कहते है torque का formula क्या होता है torque होता है force into radius torque is equal to force into radius तो अगर मैं force fr बोलता हूँ तो radius क्या हो जाएगा radius हो जाएगा इस drum का radius drum का radius क्या हो जाएगा उसे हम rd बोल देंगे तो fr into rd ये हो जाएगा fr into rd torque exerted by all the shoe on the drum जब ये drum को इतना torque मिलेगा तो drum आगे क्या ट्रांस्मिट करेगा power transmit करेगा power क्या होता है power होता है torque into omega omega आपको आता ही है torque आपने निकाल ही लिया है इस तरह से आप power transmitted निकाल पाएंगे और ये तीनों formula अगर आपको समझ गया है तो आप centrifugal kick formula से centrifugal clutch को analyze कर पाएंगे करेंगे करेंगे